Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class tenth I C S C M L Agarwal exercise one sorry exercise eight point one आपके सामने लेकर हाजिर हैं। ठीक है, देखिए चैप्टर नंबर जो एट है इसका नाम है मैट्रिसेस। क्या नाम है? मैट्रिसेस। ठीक है, तो वही पुरानी चीज़ जैसे हम हर चैप्टर को शुरू करते हैं, ठीक है, क्वेश्चन करते जाएंगे, आपको कंसेप्ट बताते जाएंगे। ठीक है, सीधी बात, नो बकवास। ओके, चलिए देखिए पहला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है क्लासीफाई द फॉलोइंग मैट्रिसेस। ठीक है, यानी ये किस तरीके की मैट्रिसेस है इसको आपको क्लासीफाई करना है। ठीक है, देखिए स्टूडेंट, पहले आप मैट्रिसेस का थोड़ा सा मतलब समझ लीजिए। ठीक है, मैट्रिसेस क्या है? अरेंजमेंट ऑफ मैथमेटिकल नंबर्स है या अरेंजमेंट ऑफ एंटिटीज है। ठीक है, जिसको हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। और इसके अंदर हर जो नंबर है यानी टू, फाइव, माइनस वन और वन, इसको हम कहेंगे एलिमेंट्स ऑफ द मैट्रिसेस। एक बार फिर से समझ लीजिए, मैट्रिसेस हम कहते किसे हैं? ये आपका अरेंजमेंट ऑफ एंटिटीज़ है। एंटिटीज़ में आपका वेरिएबल भी आएगा, नंबर भी आ जाएगा और तरह तरह की चीज़ें आ जाएंगी, जिसको हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर रख के दिखाते हैं, रख के रिप्रेजेंट करते हैं। और हर एंटिटी को हम क्या कहते हैं? एलिमेंट्स ऑफ द मैट्रिसेस कहते हैं। ठीक है, यानी टू भी क्या है, एलिमेंट ऑफ द मैट्रिसेस है। फाइव को भी हम एलिमेंट कहेंगे इस मैट्रिक्स का, माइनस वन को भी एलिमेंट कहेंगे, वन को भी एलिमेंट कहेंगे। ठीक है, अच्छा, अब यहाँ पे कह रहा है classify the following matrices. Matrices को आपको क्लासीफाई करना है। क्या करना है? क्लासीफाई करना है। अब देखिए जो आपकी पहली मैट्रिक्स है ये आपका स्क्वायर मैट्रिक्स के टाइप की है। कौन सी मैट्रिक्स के टाइप की है? मैट्रिसेस के टाइप की है। स्क्वायर मैट्रिक्स क्या है? स्क्वायर मैट्रिक्स। स्क्वायर मैट्रिक्स क्यों है ज़रा समझिए, क्योंकि इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो टू इंटू टू का है। अब यहाँ बात आती है कि सर आपने ऑर्डर की बात की तो ऑर्डर होता क्या है, तो समझिएगा मेरी बात। किसी भी मैट्रिसेस का ऑर्डर को हम कैसे डिटरमाइन करते हैं, कैसे पता लगाते हैं? इस मैट्रिक्स में कितने रो हैं और कितने कॉलम हैं उसके मल्टीप्लिकेशन को हम क्या कहते हैं, ऑर्डर कहते हैं। ठीक है, देखिए जैसे इस मैट्रिक्स में कितने रो हैं, रो आपको पता होगा हॉरिजॉन्टल लाइन को कहते हैं और कॉलम जो है वर्टिकल लाइन को कहते हैं। यानी टू और माइनस वन, टू और माइनस वन किस में आएंगे, रो में आएंगे। फाइव और वन भी किस में आएंगे, रो में आएंगे। देखिए अगर मैं इसको ऐसे काट दूं, काट नहीं रहा हूं, गंदा लगेगा, लेकिन अगर इसको मैं काट दूं तो टू और माइनस वन रो में आएंगे, फाइव और वन भी रो में आएंगे। कॉलम में क्या आएगा, टू और फाइव आएगा, माइनस वन और वन आएगा। ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसको आप रो कहेंगे, ये वर्टिकल लाइन है, इसको आप क्या कहेंगे, कॉलम कहेंगे। ठीक है, तो देखिए इसका जो ऑर्डर है, ऑर्डर हम हमेशा यहाँ पे लिखते हैं नीचे के साइड, तो ये ऑर्डर हो गया टू इंटू टू का। ठीक है, ऑर्डर टू इंटू टू कैसे लिखा, क्योंकि इस मैट्रिक्स में, इस गिवन मैट्रिक्स में आपका, इस गिवन मैट्रिक्स में आपका दो रो हैं और दो कॉलम है, तो इसका ऑर्डर क्या हो गया, टू इंटू टू का, ठीक है। और ये है किस टाइप की, स्क्वायर मैट्रिक्स है। स्क्वायर मैट्रिक्स क्यों है जान लीजिए, जिसमें रो नंबर और कॉलम नंबर दोनों सेम होते हैं उस मैट्रिक्स को हम क्या कहते हैं, स्क्वायर मैट्रिक्स कहते हैं। समझ में क्या है मेरी बात? जिस मैट्रिक्स में रो नंबर और कॉलम नंबर दोनों सेम होते हैं उसको हम क्या, क्या कहते हैं, स्क्वायर मैट्रिक्स कहते हैं, ठीक है। तो आप लिखेंगे it is a, it is a square matrix of order, of order 2, ठीक है। जब भी स्क्वायर मैट्रिक्स, अच्छा ऑफ ऑर्डर टू इंटू टू ही लिख दीजिए, चलिए छोड़िए, ठीक है, ज़्यादा बातें नहीं करनी चाहिए। ऑफ ऑर्डर टू इंटू टू जो यहाँ भी लिखेंगे वही क्या हो जाएगा, ऑर्डर हो जाएगा, ठीक है। जैसे देखिए इस मैट्रिक्स की अगर बात करें तो इसमें रो कितनी है, रो तो आपके एक है, लेकिन कॉलम कितने हैं, एक कॉलम ये हो गया, एक कॉलम ये हो गया, एक कॉलम ये हो गया। टू के नीचे भले कोई से नंबर नहीं हो, भले कोई सी आइडेंटिटी ना लिखी हो, लेकिन आप इसको एक कॉलम ही रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, कॉलम ही दिखाएंगे। तो रो तो ये हो गई आपकी, एक रो हो गई इंटू कॉलम कितने हो गए, one two three, three column हो गए, ठीक है। तो देखिए जिस मैट्रिसेस में या जिस मैट्रिक्स में एक ही रो हो, जिस मैट्रिक्स में एक ही रो हो उसको हम कहते हैं रो मैट्रिक्स। क्या कहते हैं, रो मैट्रिक्स, ठीक है। तो इसका, इसको हम क्या लिखेंगे, लिखेंगे it is a, it is a row matrix, it is a row matrix of order, इसका ऑर्डर क्या है, वन इंटू थ्री का है, एक रो है और तीन कॉलम है। ओके स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात? चलिए थर्ड पार्ट देखिए क्या कह रहा है, थ्री जीरो वन। देखिए समझिएगा इस बात को, एक रो, दो रो, तीन रो और एक कॉलम, ठीक है। हॉरिजॉन्टल लाइन को क्या कहते हैं, रो कहते हैं, और वर्टिकल लाइन को कॉलम कहते हैं। तो यहाँ पे आपका तीन रो है और एक कॉलम है, ठीक है। समझिए मेरी बात। जिस मैट्रिक्स में एक ही कॉलम हो उसको हम कहते हैं कॉलम मैट्रिक्स। इसमें क्या था, जिस मैट्रिक्स में एक रो हो तो उसको रो मैट्रिक्स कहेंगे, ऑर्डर यहाँ पे लिखा है तो वन इंटू थ्री हो गया ऑर्डर। और जिस मैट्रिक्स में एक ही कॉलम हो तो उसको कॉलम मैट्रिक्स कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, it is a, it is a column matrix of three into one. Okay student, समझ में आया मेरी बात? चलिए फोर्थ पार्ट देखते हैं, ठीक है। इस, इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा, देखिए एक रो, दो रो, तीन रो, एक कॉलम, दो कॉलम, तो तीन रो और दो कॉलम, ठीक है। तो इसको हम कोई स्पेशल मैट्रिक्स नहीं कहते हैं, it is just a matrix of order three into two, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे, मतलब इस तरीके की मैट्रिक्स को हम कोई स्पेशल नाम नहीं देते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा it is a matrix of order three into two. ठीक है, चलिए इसको देखते हैं। एक रो, दो रो, एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, तो दो रो और तीन कॉलम यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, ऐसी मैट्रिक्स को भी हमको स्पेशल नाम नहीं देते हैं, तो it is also just a matrix of order two into three. तो यहाँ क्या लिखेंगे, it is a, it is a matrix of order two into three. ठीक है, इसको देख लीजिए। देखिए इस मैट्रिक्स में सारे ही एलिमेंट ज़ीरो हैं, मतलब जितनी भी अंदर एंटिटीज लिखे हैं सभी ज़ीरो हैं, तो इसको ज़ीरो मैट्रिक्स कहेंगे। ठीक है, इस मैट्रिक्स को एक स्पेशल नाम दिया गया है ज़ीरो मैट्रिक्स। क्यों कहा गया है, या नल मैट्रिक्स भी आप कह सकते हैं, ठीक है, या वॉइड मैट्रिक्स भी कह सकते हैं। तीन नाम दिए गए हैं आपकी बुक में, जो भी हो, वैसे ज़ीरो मैट्रिक्स दिया होगा। नल मैट्रिक्स और एम्प्टी मैट्रिक्स जो है वो क्लास इलेवन ट्वेल्थ में ऐसे कुछ करके नाम दिया रहता है। ठीक है, तो ऐसी मैट्रिक्स जिसमें सारे एलिमेंट ज़ीरो हो तो उसको ज़ीरो मैट्रिक्स कहते हैं। ऑर्डर क्या है देख लीजिए, एक रो, दो रो, एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, तो दो रो और तीन कॉलम यानी टू इंटू थ्री का ऑर्डर हो गया, और इसको कहेंगे क्या, ज़ीरो मैट्रिक्स। तो आप लिखेंगे it is a zero matrix, it is a zero matrix of order, of order two into three. Okay student, समझ में आई? देख सकते हैं कितना आसान चैप्टर है, ये चैप्टर ही आसान है। ठीक है, थोड़ा नया है आपके हिसाब से, फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होंगे, लेकिन है आसान। ठीक है, ले लीजिए जल्दी से स्क्रीनशॉट, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए, ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है if a matrix has four elements what are the possible orders it can have. कह रहा है एक मैट्रिक्स है जिसके अंदर चार एलिमेंट हैं, तो इसके पॉसिबल ऑर्डर्स क्या क्या हो सकते हैं। ठीक है, पॉसिबल ऑर्डर्स मतलब किस तरीके से सजाएंगे, दो रो दो कॉलम रखें, एक रो चार कॉलम रखें, चार रो एक कॉलम रखें। ठीक है, इस तरीके से मैंने वैसे आंसर बता ही दिया है, यही तीन पॉसिबल ऑर्डर हैं। ठीक है, लेकिन चलिए मैं आपको थोड़ा सा एलेबरेट करके बताता हूँ, थोड़ा और समझा के बताता हूँ। ठीक है, चार एलिमेंट हैं, एलिमेंट का नाम नहीं दिए तो एलिमेंट हम ए बी सी डी मान लेते हैं। ठीक है, देखिए एक मैट्रिक्स कुछ ऐसी बनेगी ए बी सी डी। ठीक है, इसका ऑर्डर क्या हो गया, दो रो हैं और देखिए दो कॉलम हैं, तो इसका ऑर्डर हो गया टू इंटू टू। ठीक है, कॉमा, एक मैट्रिक्स कुछ ऐसी बन जाएगी A comma B comma C comma D. इसका देखिए एक रो है, एक दो तीन चार, चार कॉलम है, तो इसका ऑर्डर हो जाएगा वन इंटू फोर। ठीक है, एक मैट्रिक्स कुछ ऐसी बन जाएगी सीधा सीधा ए बी सी डी। इसमें देखिए एक दो तीन चार, चार रो हो गया और एक पूरा पूरा एक देखिए एक कॉलम हो गया, ठीक है। हॉरिजॉन्टल वाले को रो कहते हैं, वर्टिकल वाले को क्या कहते हैं, कॉलम कहते हैं। तो हो जाएगा फोर इंटू वन, ठीक है। यही तीन पॉसिबल ऑर्डर हो सकते हैं इसमें, ठीक है। समझ में आई मेरी बात? यानी पॉसिबल ऑर्डर क्या हो सकते हैं, टू इंटू टू यानी दो रो दो कॉलम, वन इंटू फोर एक रो चार कॉलम, फोर इंटू वन चार रो एक कॉलम, ठीक है। समझ में आया? समझा के बता दिया अच्छे से, ठीक है, समझिएगा। सेकंड पार्ट देखिए क्या कह रहा है, if a matrix has eight elements, अगर किसी मैट्रिक्स में आठ एलिमेंट हैं तो what are the possible order it can have, तो उसके पॉसिबल ऑर्डर्स क्या क्या हो सकते हैं, ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है। देखिए ये भी बहुत आसान है, देख लीजिए आठ एलिमेंट हैं, ठीक है, तो कैसे कैसे दे सकते हैं, ठीक है। वैसे तो मैं ऐसे ही बता देता हूँ, फोर इंटू फोर का हो सकता है, टू इंटू फोर का हो सकता है, फोर इंटू टू का हो सकता है, ठीक है, वन इंटू एट का हो सकता है और एट इंटू वन का हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा और कोई सा ऑर्डर नहीं हो सकता, ठीक है। अब जाहिर सी बात है सब यहाँ पे मैं बनाऊंगा तो नहीं, लेकिन चलिए चलिए अच्छा बना ही देता हूँ, ठीक है। आठ एलिमेंट है ना, तो एक तो ये हो जाएगा A B C D, sorry eight है ना, सॉरी सॉरी हाँ चलिए ठीक है, A B C D E F G H, शायद थोड़ा ऑर्डर मैंने शुरुआत में गलत बता दी, ठीक है, सिक्सटीन सोच के मैंने बता दी था, वेरी सॉरी फॉर that. ये कितना हो जाएगा, दो रो और चार कॉलम, टू इंटू फोर का हो गया। अब इसी का उल्टा कर देंगे, फोर इंटू टू कर देंगे, यानी A B C D E F G H. यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, चार रो, वन टू, दो कॉलम। और क्या हो जाएगा देखिए, और हो जाएगा आपका वन इंटू एट का, यानी A B C D E F G H, ठीक है। ये क्या हो गया, एक रो और one two three four five six seven eight, eight column, एक रो एट कॉलम। अब इसी का उल्टा कर लीजिए, ठीक है, एट इंटू वन का बना देंगे। एट इंटू वन का कैसे बनेगा, A B C D E F G और एच। ये क्या हो जाएगा, one two three four five six seven eight, eight row और वन कॉलम, ठीक है, वन कॉलम, ठीक है। इसके अलावा भी हो सकता है क्या एट का? नहीं, मेरे ख्याल से नहीं हो सकता, ठीक है। होगा क्या? नहीं, नहीं होगा, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले लें। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे इस एक्सरसाइज का, ठीक है, ले लीजिए।
चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसको देखिएगा, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है construct a two into two matrix, यानी एक ऐसी मैट्रिक्स बनानी है जिसमें दो रो होंगे, ये देखिए, और दो कॉलम होंगे, ठीक है। हुज एलिमेंट्स ए आई जे, अब देखिए एलिमेंट्स को लिखने का तरीका यही होता है, ए आई जे, जहाँ पर आई जो है वो रो नंबर है, जे क्या है, कॉलम नंबर है। एक बार फिर से एलिमेंट्स को लिखने का तरीका यही होता है, ए आई जे, ए ऊपर लिखेंगे, ए आई जे सब स्क्रिप्ट में यानी नीचे लिखेंगे, ठीक है। वेयर I क्या है आपका, रो नंबर है, जे क्या है, कॉलम नंबर है। Are given by A I J is equal to two I minus J, यानी एक मैट्रिक्स है जिसमें इस तरीके का रिलेशन दिया है, दूसरी वाली मैट्रिक्स में इस तरीके का रिलेशन दिया है, ठीक है। तो देखिए बहुत आसान है, बहुत आसान है। देखिए कैसे, समझिएगा। यहाँ पे मैं थोड़ा चीज़ों को और खुल के बताऊंगा तो थोड़ा अच्छे से समझेंगे इस चैप्टर के बारे में, इस क्वेश्चन के थ्रू और जानेंगे। देखिए कैसे, टू इंटू टू का मैट्रिक्स है, समझिएगा, टू इंटू टू का मैट्रिक्स है तो टू इंटू टू यहाँ लिख दिया, ठीक है। यानी दो रो और दो कॉलम, दो रो और दो कॉलम, यानी दो रो और दो कॉलम, ठीक है। यानी चार एलिमेंट होंगे, इसका मतलब तो यही है ना, चार एलिमेंट होंगे तभी तो दो रो और दो कॉलम आएंगे। यानी एक यहाँ पे आएगा, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, ठीक है। देखिए ये जो फर्स्ट एलिमेंट है इसको आप कहेंगे क्या, फर्स्ट एलिमेंट को कहेंगे क्या, फर्स्ट एलिमेंट को कहेंगे A one one. A one one क्यों कहा, क्योंकि इसका जो रो नंबर है वो भी फर्स्ट है और कॉलम नंबर भी क्या है, फर्स्ट है। ये जो पहला एलिमेंट है इस, ये पहली रो में भी आ रहा है और पहले कॉलम में भी आ रहा है, तो इसका क्या हो गया, ए वन वन हो गया। यहाँ पे जो आएगा उसको क्या लिखेंगे, उसको लिखेंगे ए वन टू। इसका रो नंबर तो फर्स्ट है लेकिन कॉलम नंबर क्या है, कॉलम नंबर सेकंड है। देखिए दूसरे कॉलम पे आ रहा है ना, पहला वाला कॉलम तो ये है। इसको क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे आप ए टू वन। इसका रो नंबर दूसरा है, कॉलम नंबर पहला है। इसको क्या लिखेंगे, ए टू टू। इसका रो नंबर भी दूसरा है और कॉलम नंबर भी इसका क्या है, दूसरा है, ठीक है। ये लिखने का तरीका होता है, समझ लीजिए अच्छे से, ठीक है। अब आप लिख सकते हैं, यानी आपको A one one, A one two, A two one और ए टू टू की वैल्यू निकालनी है, तो आप इस रिलेशन में उठा के पुट कर देंगे। देखिए पहले किसके निकालेंगे, ए वन वन की, तो देखिए पुट कर दीजिए ए वन वन, आई की जगह भी वन, जे की जगह भी वन, तो हो जाएगा two into one minus one, कितना आ गया, टू माइनस वन कितना आ गया, वन आ गया। तो ए वन वन की वैल्यू वन आ गई। अब ए वन टू की निकालिए, क्या हो जाएगा, टू इंटू आई की जगह क्या पुट करेंगे, वन पुट करेंगे, माइनस जे की जगह क्या पुट करेंगे, टू पुट करेंगे, तो हो जाएगा टू, टू वन जा टू, माइनस टू कितना आ गया, ज़ीरो आ गया, ठीक है। समझ में आ रही ना मेरी बात। चलिए ए वन टू की यहाँ निकाल लीजिए, ए वन टू, तो आई की जगह तो वन पुट करेंगे, जे की जगह क्या पुट करेंगे, टू, एक मिनट, सॉरी ए वन टू की तो निकाल चुका हूँ ना ये, ए टू वन की निकाल लीजिए, ए टू वन, ठीक है, ए टू वन यानी ये थर्ड वाले की, तो हो जाएगा टू इंटू आई की जगह टू पुट कर देंगे, जे की जगह वन पुट कर देंगे, ठीक है। देखिए आई जे जो यहाँ पे वैल्यू रख रहे हैं वही चीज़ यहाँ पे भी रखनी है, ठीक है। आई की जगह टू पुट किया क्योंकि आई की जगह टू है, जे की जगह वन पुट कर दिया क्योंकि जे की जगह पे यहाँ पे वन है। टू टू जब फोर माइनस वन कितना आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। ये आ गया आपका ए टू टू, तो ये हो जाएगा टू इंटू आई की जगह क्या पुट करेंगे, टू पुट करेंगे, माइनस जे की जगह क्या पुट करेंगे, यहाँ भी टू पुट करेंगे, तो ये हो जाएगा टू टू जब फोर माइनस टू, आंसर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। यानी मैट्रिक्स क्या बनेगी, मैट्रिक्स कुछ ऐसी बनेगी। पहले ए वन वन है, ए वन वन की वैल्यू वन आ गई, उसके बाद ए वन टू है, ए वन टू की वैल्यू ज़ीरो आ गई, उसके बाद क्या है ए टू वन है, यहाँ पे देखिए ए टू वन है, इसकी वैल्यू थ्री आ गई, उसके बाद क्या है ए टू टू है, इसकी वैल्यू टू आ गई। तो आपकी ये मैट्रिक्स बनेगी, ठीक है, इस रिलेशन के साथ। समझ में आई मेरी बात अच्छे से? ओके, अच्छे से, ठीक है। देखिए थोड़ा अलग तरीके का है और आपको इस क्वेश्चन के थ्रू थोड़ा सा और जानने का मौका मिला इस चैप्टर को, ठीक है। चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। टू इंटू टू का मैट्रिक्स इसमें भी है तो वही चीज़ ये होगी, इसको लिख लीजिए पहले, उतार लीजिए सेम चीज़, A one one, A one two, A two one और ए टू टू। ऑर्डर कितना है, टू इंटू टू का है। पहले क्या निकालोगे, ए वन वन निकालोगे आप, लिख दीजिए ए वन वन। यहाँ भी देखिए रिलेशन सीधा सीधा है, आई की जगह वन रखा, माइनस जे की जगह भी वन रखेंगे, आंसर कितना आएगा, जीरो आएगा। सेकेंड वाला क्या है, ए वन टू है, ए वन टू यहाँ निकाल लीजिए, इधर भी निकाल सकते हो, ठीक है। ये लिखने का ऑर्डर कोई फिक्स नहीं है, पहले मैंने इसको निकाला फिर मेरा मन किया इसको निकाल लिया, ठीक है, तो यहाँ पे लिख दिया। आई की जगह वन लिखेंगे, जे की जगह टू लिखेंगे। वन में से टू तो माइनस होता नहीं है, तो टू में से वन ही माइनस करेंगे, लेकिन साइन लगेगा माइनस का, ठीक है, सीधे सीधी बात है। यहाँ पे आई माइनस जे दिया है, इस वजह से आई में से जे माइनस कर दिया, ठीक है। उसके बाद क्या लिखेंगे, ए टू वन निकाला, आई माइनस जे है ना, आई की जगह पे टू है, जे की जगह पे वन है, टू माइनस वन किया तो वन आ गया। इसके बाद जाएगा ए टू टू, तो करेंगे two minus two, I minus J कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। देखिए पहले हम वैल्यू लिखेंगे ए वन वन की, ए वन वन की वैल्यू जीरो आई है। उसके बाद लिखेंगे ए वन टू की, ए वन टू की वैल्यू माइनस वन आई है। उसके बाद लिखेंगे ए टू वन की, ए टू वन की वैल्यू क्या आई है, वन आई है। उसके बाद लिखेंगे ए टू टू की, इसकी वैल्यू क्या आई है, जीरो आई है, ठीक है स्टूडेंट, समझ में में आई मेरी बात अच्छे से, ठीक है स्टूडेंट। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.